फिल्म फेर एवाड नहीं, नेशनल एवाड इस फिल्म को मिलना चाहिए और पूरे देश में ये फिल्म फिर होना चाहिए और सीनेमा हॉल में नहीं ये फिल्म जो है डाइरेक्ट टेलिविजन पे परसारण होना चाहिए या तो विवेक अगिनी होतरी गलत हो सकते हैं फिल्म के सारे किर्यादार गलत हो सकते हैं जिरों देश में गलत चीजों को दिखाया है उनके उपर करवाई हो जाए या तो वो अगर सही है तो पूरे देश के लोगों को ये फिल्म दिखा दिया जाए इस देश को बताया कि कस्मीर से कस्मीरी पंडितों को भगाया गया था, अगर मिडिया ने उस दिन बता दिया होता कि कस्मीर से कस्मीर में रहने वाले हिंदुस्तानियों को भगाया गया था, तो सायद जो है आज कस्मीर की कहानी कुछ और होती, एक कहानी अगर आज हमने नह है फैजान जिन से हमने कहा कि हमारा कुछ समान है जो यहां पर हम रखना चाहते हैं जब उन्हें पता चला कि हम दकस्मीरी फाइल फिल्म देखने आए हैं तो उन्हों के साथ कोई भी लगेज होता है या कोई भी बैग होता है तो आप सुरक्षित जो है यहां पे रख सकते हैं लेकिन जो यहां के मैनेजर साहब थे उन्होंने नहीं रखने दिया और यहीं खामोसी यहीं मौन कहीं नहीं तो कहीं 1990 में पाच लाग कस्मीरी पंडितों पर भारी पड़ गया क्योंकि मिडिया ने मिडिया काम ना करके पोस्ट मैं का काम किया था और मैं पोस्ट मैं नहीं बनना चाहता हूं मैं मिडिया वाला बनना चाहता हूं और मैं जो हकीकत है वो दिखाना चाहता हूं कहां यह नियम है कि आप अपना समान जो है यहां पे नहीं रख सकते हैं एकदम रख सकते हैं कैमरा मैं अंदर नहीं लेके जा सकता क्योंकि मैं अगर सूट करूंगा तो वो फिल्म का जो नियम होता है उसका वाइलेंस कर दूंगा तो मुझे यहां पर रखना चाहिए और यहां पर उसी के लिए बनाया गया है मैं सिर्फ फांग सीनेमा से पूछना चाहता हूं क्या दकस्मीरी फाइल फिल्म देखने वाले लोग जो है अपने समान को यहां पे नहीं रख सकते हैं क्या अगर रख सकते हैं तो मैनेजर फजान पे जो है करवाई होना चाहिए जो भी नाम है यहां के मैनेजर साब का और अगर नहीं रख सकते हैं सम मुझे सबसे ज़्यादा रुलाया है वह एक्चुल में दग कस्मीरी फाइल है एक सच्चाई जो देश के लोगों से छिपाई गई जिसे 1990 में ही देश के लोगों से बताई जानी चाहिए थी लेकिन नहीं बताई गई क्योंकि मिडिया ने मिडिया के काम नहीं करके पोस्ट म और भविष्य में ये रियलिटी जो है ना वो हमारे साथ भी हो सकता है इसलिए देश के लोगों को ये फिल्म देखनी जरूरी है और देश के सभी राज्यों में ये फिल्म जो है वो टेक्स फ्री होना भी चाहिए और अगर ये फिल्म गलत है तो इस फिल्म के इस फिल्म को मिलना चाहिए और पूरे देश में फिल्म फिर होना चाहिए और सीनेमा हॉल में नहीं यह फिल्म जो है डाइरेक्ट टेलिविजन पर परसारण होना चाहिए या तो विवेक अगिनी होतरी गलत हो सकते हैं फिल्म के सारे किर्यादार गलत हो सकते हैं जिरों कभविस से टिका हुआ है कंदों पे वो बैट मैं देखने जा रहे हैं मकड़ी का जाल जो है स्पाइडर मैं देखते हैं एभेंजर देखते हैं हथोड़ा जो है डाइरेक्ट हाथ में आता है लेकिन जो ग्यान का केंद्र कस्मीर था उसके बारे में जानते तक नहीं है हमारे परदेश के टीनेजर यह है सचाई और यह सचाई जो है देश के लोगों तक जानी चाहिए या तो अगर यह जूट है तो यह कहानी यहीं पर बंद होनी चाहिए बस फिल्म देखके आया हूं मैं और मुझे भी बुरा लगा है यहां पर कुछ बीहेवियर जो नहीं होना च चाहता हूं कि बुल्डोजर की राजनीती बाद में करेंगे पहले इस फिल्म को टैक्स फ्री किजिए उतर परदेश में पूरे देश में यह फिल्म टैक्स फ्री होना चाहिए और टेलीविजन पर डाइरेक्ट दूर दर्सन पर परसारित होनी चाहिए जैसे रमायन को पर ऐसे इस फिल्म को परसारित किया जाए उत्तर परदेश के मुख मंत्री के सासे देश के यसस्तंवी परदधान मंत्री स्विन directly दा मोदिजी विधाया घंदी और मिडिया ने में इस दिन बता और वाहीर ने उस दिन बता दिया हो तहां कि कस्मीर से कस्मीर में राएने वाले हिंदुस्तानियों को भगाया गया था तो सायद जो है आज कस्मीर की कहानी कुछ और होती बस बाकी दकस्मीरी फाइल फिल्म के बारे में 1990 में वो कस्मीर में जो घटना होई थी उसके बारे में भारतिये राजनीती के बारे में और भारतिये मिडिया के बारे में आप लोग क्या सोचते हैं तथा बॉलीवूड में बैटे सो काल्ड सुपरस्टार वो सिर्फ और सिर्फ दलाल हैं उन लोगों के बारे में क्या सोचते हैं कमेंट करके जरूर बताना जैहिंद